नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ROT VS BUB के बीच जो खेला जाएगा हंगरी T10 का मैच। गाइस वीडियो में क्या मिलेगा? वीडियो में आपको डेप्थ analysis, दोनों ही टीम के क्या कुछ ट्रेंड चल रहा है एंड उसके ऊपर बेस करके ना आपको क्या क्रिएट करना पड़ेगा टीम। बट उसके पहले हम लोग को थोड़ा इनके स्टैट्स जानना पड़ेगा, कौन से प्लेयर सेफ रहेंगे एंड कौन से player unsafe, captain vice captain choices. तो मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो ताकि आपको आफ्टर टॉस क्या डिसीजन लेना पड़ेगा ना बहुत क्लियरली मालूम चल जाए। तो वीडियो पूरा देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन वाला बेल भी दबा लो ताकि हंगरी T10 जो कवरेज चल रहा है उसका तो चलेगा, वो ऑलमोस्ट डेड हो गया। इसके बाद बुल्गारिया में मंडे से स्टार्ट होने वाला है न्यू T10 series और उसके बीच में डोमेस्टिक इंटरनेशनल चलते रहते हैं, तो सभी के एक्सक्लूसिव कवरेज मिलते जाएंगे। तो चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन वाला बेल दबा लेना। तो अब आता हूँ मैं analysis वाले सेक्शन में। सबसे पहला नाम आएगा वेन्यू जीबी ओवल ग्राउंड, 90 के आसपास, 90 से 100 के करीब रन बनेगा। एंड इवन ये जो मैच होगा ना दोनों टीम बहुत ही अच्छा है। तो बेसिकली अब तक जो ट्रेंड चल रहा है ना वो ट्रेंड में ना चेजिंग थोड़ा मुश्किल है, उस पॉइंट में मैं आऊँगा, थोड़ा वेट करो। यहाँ पे 90 से 100 के करीब रन बनेगा तो चेजिंग पॉसिबल होगा, अगर 100 से ज़्यादा रन बनेगा तो ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है चेजिंग। टाइम साढ़े चार बजे इंडियन टाइम स्टार्ट होगा ना, रेन का तो फिलहाल कोई आसान नहीं है कि होंगे नहीं रेन, तो don't worry, पूरा मैच होगा। साढ़े चार से पहले आपको ना फाइनल अपडेट भी मिल जाएगा टेलीग्राम पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, सिंपल ब्लू कलर का लिंक, लिंक में प्रेस करना है एंड रिडायरेक्ट होना है टेलीग्राम पे। अगर लिंक काम नहीं किया, नाइन्टी नाइन परसेंट चांस है ना काम करने का, स्टिल अगर काम नहीं किया तो टेलीग्राम पे जाना आप at the rate team F D F, Telegram पे जाके ये अगर सर्च करोगे ना तो ऑलरेडी ज्वाइन चौदह हज़ार नौ सौ से ज़्यादा ऑलरेडी ज्वाइन मेंबर्स मिलेंगे आपको fantasyduniya का। तो आपको यहाँ पे ज्वाइन होना है जहाँ पे आपको आफ्टर टॉस अपडेट मिलेगा। I hope आप ज्वाइन हो जाओगे। बट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है कि ट्रेंड analysis, ट्रेंड में क्या चल रहा है फिलहाल। बारह मैच खेला गया है, नौ विन किया बैटिंग फर्स्ट ने, तीन विन किया बैटिंग सेकंड ने। तो क्लियरली अगर आप जानना चाहोगे तो कौन फेवर करेगा, ऑब्वियसली बैटिंग फर्स्ट फेवर करेंगे। बट दूसरा भी रीज़न है, देखिए दोनों टीम ना, ये जो ROT है उन्होंने चार खेला है, तीन विन करके ना रैंक है टू टेबल में, ये रैंक वन है जिनका आ, चार विन है, तो छः खेल के एक ज़्यादा हारा है नो डाउट, बट एक ज़्यादा विन भी किया है। तो दोनों टीम का रैंक भी ऑलमोस्ट आसपास है, दोनों क्वालिटी टीम है। एंड I think ये मैच बड़ा मैच होने वाला है। यहाँ पे ना दोनों टीम चाहेगा तो ज़रूर से कि हम लोग पहले टॉस जीते, बैटिंग करे, बड़ा टारगेट सेट करे, जो बेसिक सा नेचर होते हैं, जो बेसिकली क्रिकेट में ज़्यादातर पसंद करता था एक टाइम में। फिलहाल तो चेजिंग ट्रेंड में चल रहा है, स्टिल यहाँ पे ट्रेंड में चल रहा है कि बॉलिंग बैटिंग फर्स्ट करो और बड़ा रन करो। लास्ट मैच के स्कोर कार्ड, ROT ने तीन विन किया, एक हारा है। अब लास्ट मैच में थोड़ा सबको सरप्राइज जो होते हैं हम लोग हमेशा T10 में एक आधा मैचेस में, वो है जीशान खान ने बॉलिंग नहीं डाला। अब बेसिकली उसके आगे के मैचेस में बॉलिंग डाल रहे थे, विकेट निकाल रहे थे। अब लास्ट मैच में बॉलिंग बैटिंग दोनों कुछ परफॉर्मेंस नहीं है तो थोड़ा रिस्की बन जाते हैं in nature of captain vice captain. हाँ, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने के लिए थोड़े रिस्की है, अदरवाइज सेफ पिक तो है must have right hand batsman right medium. Harsh Madhyan आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। आपको ना बेसिकली हर्ष मध्यान ना विद बॉल ज़्यादा इफेक्टिव है compare to with bat, but इस सीजन में बॉलिंग से तो ये विकेट में ज़्यादा मिला नहीं इनको विकेट, बट ये ना बेसिकली आप अगर इनके डोमेस्टिक रिकॉर्ड भी निकालते हो, मैं रिकॉर्ड भी शो किया था फर्स्ट मैच का, तो वहाँ पे भी जाके देख सकते हो कि ये बेसिकली आपको ना एक बॉलिंग ऑलराउंडर है। और स्टैन आहूजा ने मुझे सरप्राइज़ किया, ये उतने अच्छे प्लेयर मुझे लगे नहीं विद स्टैट्स, बट ये खेल रहा है इस सीजन में, खेल रहा है तो चलो हम लोग ले लेते हैं, बट अटैकिंग ज़्यादा खेलते नहीं है। अब बात समझो, अब ध्यान से बारीकी से बात समझो कि अगर बैटिंग फर्स्ट होता है ना तो इनका जो नेचर है खेलने का वो ठीक है, आ, मतलब स्लो खेलेंगे, टीम सौ के करीब बनाएगा, ठीक है, ये एंकर रोल प्ले करेगा। अब जब चेजिंग का बात होता है ना और जब 110 120 चेस करना पड़ता है, वहाँ पे ना एंकर कोई होते नहीं है। वहाँ पे टी टेन में ना मेरे हिसाब से दोनों एंड से मानना पड़ेगा। उस सिचुएशन में स्टैन आहूजा शायद आउट हो जाए। सेकेंड इनिंग्स से भी मैं प्रेफर करूँगा फर्स्ट इनिंग्स में स्टैन को लेना। सेकेंड इनिंग्स में ना दिलदार थोड़े ज़्यादा अटैकिंग खेलते हैं, तो अब देखिए अटैकिंग जब खेलते हैं ना विद एज अ बैट्समैन दिलदार थोड़े ज़्यादा बेटर भी परफॉर्म कर सकते हैं। दोनों सिचुएशन में बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड, तो मैं थोड़ा ज़्यादा प्रेफर करूँगा कंपेयर टू स्टैन आहूजा। बट एक इशू है, स्टैन आपको ना आगे ही खेलते हुए दिखेगा कंपेयर टू दिलदार। दिलदार अगर चार में खेला तो स्टैन तीन में खेलेगा, दिलदार अगर तीन में खेला तो स्टैन ओपन करेगा, कुछ ऐसा बात है। खटरपल बेसिकली इन नेचर ये एक बॉलिंग ऑलराउंडर है, आपको विकेट टेकर ऑप्शन है नो डाउट। अगर टीम इनको यूज़ करता है तो ये विकेट लेके देगा, अगर टीम इनको यूज़ नहीं करता है तो कैसे विकेट लेके देगा, बट बैटिंग से ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं करेंगे। प्राशार के सीजन में परफॉर्मेंस एक मैच में दो ओवर छोड़ के बाकी के मैचेस में एक एक ओवर है। अकरमुल्ला मालिक को टीम बैक कर रहा है तो अच्छा खासा बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो आप बॉलिंग सेक्शन से सेफ चॉइस है, right hand batsman right medium करा लेंगे। सावंत, अब देखिए सावंत ने ना तीन मैच में से ना एक ही मैच में विकेट नहीं निकाला था। अब उस मैच में सावंत मेरी टीम का पार्ट था, तो I don't know ये इनके साथ मेरा कुछ अलग ही लेवल का मैच चल रहा है या नहीं चल रहा है, बट स्टिल आप ट्राई कर सकते हो बिकॉज जब जब बॉलिंग किया हमेशा विकेट निकाले, एक मैच में विकेट नहीं निकाला जब मैंने इनको प्रेफर किया था, चलो ले लेते हैं। जयरमन ने चार एंड दो है, फिर एक ओवर एक ओवर। देखिए बेसिकली अगर दो ओवर डालते हैं तो विकेट निकालते, अगर एक ओवर डालते तो विकेट नहीं निकालते। तो टीम के कम्बिनेशन, टीम कितने बॉलर्स के साथ जा रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा इनका बॉलिंग डालना। अगर दो ओवर डालते तो ले लेना। नरिशमन मैं शायद ना लूँ एंड मोमिन मन नहीं लूँगा। हबीब दिलदार दिलदार अगर खेलता है तो मैं ट्राई जरूर से करने का पसंद करूँगा। लास्ट सीजन के ना लीडिंग विकेट टेकर में से एक थे इस टीम के लिए, शायद आठ विकेट भी था इनका, यार कमाल के बॉलिंग थे, बट इस सीजन में इनको एक मैच में से ही ड्रॉप कराया गया। I don't know क्यों हुआ ये, लेट्स सी क्या होता है। B U B B U B ने चार विन किया, दो हारा है, छः खेले इन्होंने। इनसे जो मोस्ट कंसिस्टेंट प्लेयर इस टूर्नामेंट का लगा है मुझे वो अब्बास खानी का परफॉर्मेंस फर्स्ट मैच में ना ये हमारी टीम के पार्ट थे और सभी ने इनको इग्नोर किया था, याद होगा आपको, हम लोग क्लीन स्वीप करते थे इनके कारण। अब भी, भी ये फॉर्म में चालू है तो कैप्टन वाइस कैप्टन बन जाते हैं, ऑब्वियसली ओपनिंग करेंगे, दो ओवर एक ओवर एक ओवर तो डालते एक ही मैच में डाले, अदरवाइज दो दो ओवर डाल रहे तो एक मस्ट पिक। दयूब तीस दस बारह ओपनिंग कर रहे हैं तो ट्राई कर सकते हो। अली फरासत का अचानक से मतलब इन पे माता आ गया तो ये भयंकर खेल रहे हैं, अदरवाइज ये कुछ खास कर नहीं रहे थे लास्ट सीजन भी।
एस गुच I don't know इनके, इनसे शायद माता निकल के इन पे आ गया होगा। ये बहुत अच्छे प्लेयर हुआ करता है एस गुच ऑफिशियली मैंने आर्टिकल में पढ़ा था ग्राहम गुच का कुछ कजिन वजिन है। बट स्टिल आप ट्राई कर सकते हो अगर जीएल खेल रहे हो स्मॉल लीग में मत लेना। भाई जी आ, मैं शायद प्रेफर नहीं करूँगा इतने नीचे वाले प्लेयर को लेना आप स्टिल ट्राई कर सकते हो। अली अलमाज अब ये जो प्लेयर है ना ये बहुत बहुत ज़्यादा क्वालिटी प्लेयर है। आप अगर हंगरी में one of the best allrounder पूछोगे मेरे से तो मैं नाम होगा मेरा सबसे पहला नाम होगा ऑब्वियसली अली अलमाज का। प्योर ऑलराउंडर है गाइस ये बैटिंग ऑलराउंडर नहीं है ये बॉलिंग ऑलराउंडर नहीं है प्योर ऑलराउंडर दोनों से पॉइंट्स दे सकते हैं इक्वली बड़े प्लेयर बट सीजन थोड़े ऑफ ऑफ मतलब ये जो जितने कैलिबर इनका है गाइस जितने अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं उतना नहीं दे रहा है बट स्टिल कुछ ना कुछ कर रहा है। सेफ वाइस कैप्टन पिक भी है मेरे हिसाब से और अच्छा चॉइस है गाइस आपका टीम में मस्ट होना चाहिए। इरफान खानी मैं नहीं लूँगा। विली गमा ना बहुत टाइम बहुत ट्राई किया इन्होंने मतलब बहुत ज़्यादा मैचेस में विकेट लेस गया पिटाई हुआ सब कुछ हुआ फिर फाइनली लास्ट मैच में दो विकेट निकाला। तो आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो चाहो तो ड्रॉप सलमान खान I think मैं प्रेफर करूंगा लेना, आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो बट मैं बोलूंगा कि आप इनको ले लो, टीम के लिए मेन बॉलिंग बॉलर दिख रहा है। इजहार खान अगर ये विकी सेक्शन में रहा मत लेना, अगर विकी सेक्शन में नहीं रहा ना, देखो दो मैच में बॉलिंग डाला और दोनों मैच में ना तबाही मचा के गया। मोहनदास एक एक जीरो एक बट जो कंसिस्टेंटली आपको दिखेगा वो इम्पैक्ट दो ओवर का इम्पैक्ट दो ओवर का दो दो किफ़ायती बॉलिंग है हमेशा तो मेरा मानना है कि टीम के लिए one of the leading bowler but एक इशू है इनके साथ, ये ना पावर प्ले में डालते हैं। मैंने देखा था एक मैच में कि बॉलिंग करते हुए दिखा था इनको तो ये पावर प्ले में डाल देते तो पावर प्ले में डालते हैं तो एस मोहनदास किसको डालेंगे? आइडिया है कुछ? हाँ मेरे पास है। अब ये डालेंगे जीशान को, जीशान तो मार देंगे आई मतलब मैं कंफर्म हूँ बट हर्ष मध्यान कैसा रिएक्ट करेगा और स्टैन अगर ओपन किया तो कैसा रिएक्ट करेगा, वहाँ पर गेम बन सकता है और एक डेथ में भी डाल सकते हैं। कौन गाइस एस मोहनदास। डी अकबर मैं शायद ना लूँ बिकॉज़ एक आधा ओवर डाल रहे। एन लियानेज थोड़े ज़्यादा प्रेफर करूंगा मैं कंपेयर टू डी अकबर और के अकरू गोडा इनको शायद कुछ पैर में चोट वोट लगा तो शायद ये निकल गया एक मैच में ना बॉलिंग कर रहे थे, एक विकेट निकाला पहला बॉल में, फिर इनको चोट लगा शायद। कैप्टन चॉइसेस में सबसे पहला नाम सेफ है वो अब्बास खानी। अब अली अलमास एक अच्छे ऑप्शन है मेरा मानना है और जनता भी जाएंगे जिशान खान के साथ। जिशान का कंफर्म नहीं है कितना बॉलिंग कराएगा नहीं कराएगा बट अली अलमास का तो कंफर्म है। जिशान भी एक बेसिकली ऑलराउंडर रहेगा इस बॉलिंग नहीं कराया तो क्या हुआ बट वो भी अच्छे प्लेयर है। बाकी आपको आफ्टर टॉस अपडेट मिलेंगे। इन्वेस्टमेंट क्या होने वाला है, अगर बड़े बड़े चेंजेस हुआ तीन चार तो मैं शायद इन्वेस्ट करूँ, अदरवाइज मैं शायद ना करूँ। तो गाइस आप भी क्या करोगे आप समझ लो मेरे बात से, मैं क्या चाहता हूँ आप भी करो। अली फरसाद, जिशान मध्यान के दिलदार फिलहाल मैंने लिया, स्टैन आहूजा को भी ले लिया, चलो ले लेते हैं। अली अलमास को लिया, घनी को लिया, खटेरपल, एस मोहनदास, निशान लियानेज और गाइस अकरमुल्ला मालिक ज़ादा। गाइस मैच अगर ये टीम के साथ आपको खेलना है ना तो ये बहुत ज़्यादा डिफ़ॉल्ट है और डिफ़ॉल्ट टीम के साथ खेलने से ना खेलना बहुत ज़्यादा बेटर होता है। बाकी आपकी मर्जी क्या करोगे, बट मैं प्रेफर करूँगा लेस इन्वेस्ट करो एंड कुछ भी अगर अदर अपडेट आते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys, bye.